दोस्तों, पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह जिसका नाम ग्रीक या रोमन देवता के नाम पर नहीं रखा गया, बल्कि पृथ्वी का नाम इंग्लिश या जर्मन से आया, जिसका मतलब होता है भू। पृथ्वी को अंतरिक्ष से सिक्स बिलियन किलोमीटर की दूरी से देखने पर ये एक नीले रंग के तारे जैसा दिखाई देता है। आकाश से पृथ्वी का नीला दिखने का कारण इस ग्रह पर जल की उपस्थिति है। हमारी पृथ्वी का कोर 85 टू 88 परसेंट आयरन का बना हुआ है और इस परत पर लगभग 47 परसेंट ऑक्सीजन की मौजूदगी है। दोस्तों, भले ही आपको लगता है तो लगे कि हम स्थिर हैं, लेकिन हमारी पृथ्वी लगातार इतनी तेज गति से सूरज के चक्कर लगा रही है। यह सिर्फ एक घंटे में एक लाख सात हजार किलोमीटर का सफ़र तय कर लेती है। दोस्तों, ब्रह्मांड में जितने तारों की उपस्थिति है उससे कहीं ज़्यादा धरती पर वायरस की मौजूदगी है। दोस्तों, पृथ्वी पर मौजूद महासागरों में से 95% से अधिक महासागर आज भी इंसानी दुनिया की पहुंच से दूर हैं। क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं पृथ्वी के घूमने की गति धीरे-धीरे कम हो रही है? इसका अर्थ है कि अब से लगभग 140 बिलियन वर्षों में पृथ्वी पर एक दिन की लंबाई तकरीबन 25 घंटे हो जाएगी। क्या आप ये जानते हैं कि यदि पृथ्वी की सतह से दबाव और घनत्व को खत्म कर दिया जाए तो सभी जीवित और निर्जीव वस्तुएं पृथ्वी को छोड़कर स्पेस की तरफ उड़ने लगेंगी और कभी वापस पृथ्वी पर नहीं आ सकेंगी। हमारे ग्रह पृथ्वी पर कुछ चट्टानें अपने आप चलती रहती हैं, लेकिन वैज्ञानिक इन चट्टानों की वास्तविक गति को पकड़ने में अभी भी सक्षम नहीं हुए हैं। दोस्तों, पृथ्वी को कभी ब्रह्मांड का केंद्र माना जाता था और वैज्ञानिकों का मानना था कि सूर्य और अन्य ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। हालांकि वैज्ञानिकों द्वारा पृथ्वी के संदर्भ में कंटिन्यूअस की गई रिसर्च की अवधारणा को गलत साबित कर दिया और सूर्य को सौरमंडल के केंद्र में मान लिया गया है। दोस्तों, 30 करोड़ साल पहले पृथ्वी पर कोई भी देश की मौजूदगी नहीं थी। यह एक संपूर्ण सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था जिसको वैज्ञानिकों ने पेंजिया नाम दिया था। दोस्तों, आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि पृथ्वी के आंतरिक कोर का टेम्परेचर सूर्य की सतह के टेम्परेचर से भी अधिक होता है और ये तकरीबन 6000 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। दोस्तों, हम इंसानों के जन्म से पहले इस धरती पर 15 करोड़ साल तक डायनासोर का राज था, लेकिन एक भयानक उल्कापिंड के पृथ्वी पर गिरने से चारों तरफ तबाही मच गई, जगह-जगह आग लग गई और अम्लीय वर्षा होने लगी, जिसकी वजह से सारे डायनासोर मारे गए।
दोस्तों, आशा करते हैं पृथ्वी से संबंधित आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए बेल आइकॉन को भी प्रेस करें। Thanks for watching.